नवह है आज का हमारा टोपिक है इंटरजेक्शन आज हम इंटरजेक्शन के बारें बात किरेंगे आज हम इंटरजेक्शन के हम इक चीज को क्लिक लेंगे, इंटर्जेक्शन के उदान कैसे होते हैं, what is the sign of इंटर्जेक्शन, इंटर्जेक्शन के पाचान क्या होते हैं, जब एक एक चीज को एक एक करनर को टुच करेंगे, बचलियों बेसिक ग्रामर का बहुत important video lecture है, ध्यान से रखना है, यदि आप advanced learner है, तो भी इस वीडियो को ध्यान से रखिए, आपको बहुत कुछ नया से बिलने बाला है, what is the mean of interactions, इंटर्जेक्शन का मतलब क्या होता है, इंटर्जेक्शन का मतलब होता है, विश्मयाद बोधक अवयाग, what is the interjection, इंटर्जेक्शन क्या है, what do I stand by interjection, interjection किसे कहा जाता है, the word that expresses sudden surprise, sorrow, joy, repent or hatred is called interjection, the word that expresses sudden surprise, sorrow, joy, repent or hatred is called interjection, यानि वह शब्द जिससे आचानक आशर्य, दूख, आनन्द, घिर्णा या पश्यताप का भावतपन होता है, उसे ही interjections यानि विश्मयाद बोधक अवयाग कहा जाता है, किस परकार का आ जाता है, किस परकार अत्पन होता है, यह सारा सेंस, आने वाले सेंटेंसेंस में आपको एक एक चीज़ की ज़र हो जाएगा जैसे मैंने कुछ लिखा हैं इंट्रजेक्शन्स को अरास, व्रेवो, हेलो, अ, अहा, ओ, अस, वाठ, रह यह सब के सब इंट्रजेक्शन्स है, विश्मयाद इबोधक अव्यावे, इन में से किसी से अचानक अक्षय का बोध होता है, किसी से घोर, दुख का भावत्पन होता है, किसी से आनंद का भावत्पन होता है, किसी से पश्यताब का, किसी से घिना का, यह सब के सब इंट्रज मैंने एक मूट लिखा है अलास और ओह अलास का मतलब होता है हाई और ओह का मतलब होता है हे अलास और ओह ये दो ऐसे इंटर्डेक्शन्स हैं जिनसे अत्यधिक दुख का भावत्पन होता है ध्यान देना है अलास से और उह से ये दो ऐसे इंट्रजेक्शन से ये विश्मया दिपोधक अवयो है जिनसे अत्तधिक दुख का भावतपन होता है किस परकार होता है आपको आगे मिलेगा हुरा, हेलो, व्रैबो ये तीन ऐसे इंट्रजेक्शन से ये विश्मया दिपोधक अवयो है जिनसे अत्तधिक खुशी का भावतपन होता है हुरा का मतलब होता है वाह, हाह, हेलो का मतलब होता है ए, एजी, अजी, व्रैबो का मतलब होता है वाह, वाह, शबाश ये तीन ऐसे इंटरजेक्सन्स है जिससे अत्यदिक खुशी का सेंस उत्पन्न होता है और का मतलब होता है हाई इनसे अत्यदिक निराशा का भाउत्पन्न होता है और का मतलब क्या होता है हाई इससे एक होर निराशा का सेंस उत्पन्न होता है अहा का मुटलब होता है अहा, हस का मुटलब होता है, चुपवाद का मुटलब होता है, कितना कैसा जरह हम sentences के माध्यम से interactions को बारिक्यूस रखते है अरास माई डॉग इस डेड, है मेरा कुत्ता मर गया यहाँ पर अकसमात दुख का भावतपन हो रहा है कोई देखती है, उसका कुत्ता मर गया है उसके अंदर से एक वेदना निकल दही है एक दुख परकट हो रहा है, अकसमात अलास माई डॉग इस डेड, है मेरा कुत्ता मर गया है यहाँ पर जो अलास है न, interjection है, विश्मयाद बोधकवय हो है क्योंकि इससे अकसमात, आचानक, दुख का भावतपन हो रहा है इसलिए अलास जो है, interjection है माई डॉग इस डेड, जब कोई देखती मरता है या कोई जावर मरता है, कोई ही मरता है जिससे हमारा लगाव होता है तो उसके लिए हमारे अंदर से एक आह निकलती है एक दुख का भाव पर कट होता है यहाँ पर अलास से अकसमात, आचानक, वेदना यानि दुख का भावतपन हो रहा है इसलिए यह interjection है विश्मयाद बोधक अवेवे हुराह भी है वोंद मैच हुराह भी है वोंद मैच हा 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 हम लोग ने मैच जीत लिया है यहाँ पर जो गाईज हुराह है यह interjection है विश्मयाद बोधक अवेवेवेवे क्योंकि इससे अकसमात खुशी का भावतपन हो रहा है कोई देखती है जो गैंग में बोल रहा है खुशी का इजहार कर रहा है अपनी खुशी को बिप कर रहा है परकट कर रहा है हुराह हा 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 वी हाँ ओन द मैच हम लोग ने मैच जीत लिया यहाँ पर हुराह जो है इंटरजेक्शन है विश्मयाद बोधक अवेवे क्योंकि इससे अकसमात अचानक खुसी का भाव उत्वन हो रहा है ब्रैबो, you have done well शवास, तुमने तो कमाल कर दिया यहाँ पर जो ब्रैबो है न, इंटर्जेक्स्टन है, क्योंकि इससे अत्यधिक खुसी का भाव, इससे अत्यधिक आनंद का भाव उत्वन हो रहा है यहाँ पर आचानक ब्रैबो के मध्यम से खुसित्पन हो रहा है, इसलिए जो ब्रैबो है यहाँ पर इंटर्जेक्सन है, बिश्मयाद इगुधक अवेव है ओह, आई एम रूइंड, ओह, आई एम रूइंड, हाई मैं बरबाद हो गया है, ओह, है, एक वेदना है एक दुख पर कट हो रहा है, अचानक एपियर हो रहा है ओह, है, आई एम रूइंड, मैं बरबाद हो गया मैं नस्ठ हो गया, मैं लुट गया यहाँ पर अत्यधिक दुख का भावत्पन हो रहा है ओह, है, ओह, है, आई एम रूइंड, मैं बरबाद हो गया है ना यहाँ पर जो ओ है ना इंटर्जेक्शन है इंटर्जेक्शन से यहाँ पर अत्य थिक दूप का भावत्पन हो रहा है इसलिए यहाँ पर जो ओ है ना इंटर्जेक्शन है बिश्मयाद बुधत अवेव है अह आई काई नोट ट्राइ अगें नाओ यह तिप्र निराशा यहां पर हो रहा है, यहां पर कोई देखती है किसी काम को करते करते वो ठक गया है, बार बार कर रहा था, लेकिन सफलता उसे हाथ नहीं लग रही थी, बार बार करने के बवजूत भी, वो असफल हो रहा था, असफल हो हो करके उसके मन से एक सेंटेस निकल दहा है, अख, I cannot try again, ना, मैं आप तुर्मा प्रयास नहीं कर सकता, अब ये मुझसे नहीं होगा, वो निराश हो चुका है, उसके अंदर अत्यधिक निराशा का हो रहा है उसलिए आ जो है इंटर्जेक्शन है फाइप भाइप बैड मैं शी रॉय तुम बहुती बुरे आदमी हो बहुती गंड्य आदमी हो यहां पर आल कट स्वूबाइप इसलिए इंटर्जेक्शन है विश्मयादु लॉध्त पार ठाइप फाई फाई मोहन इस भेर डेंजरस रॉपर छी छी राम राम मोहन एक बहुत खतरनाद डाकू है यहाँ पर धिना का भावत्पन हो रहा है इसलिए फाई फाई जो है इंटरजेक्शन है बिश्मयाद इबुधक अव्याव है किया आदमी है कोई व outta mine को देख करते करके सुरप्राइज कर रहा है अशर कर पर किया अशर कर?ंप नहीं देख rock यहाँ पर सुरप्राइज फिल ओ रहा है न? यहां पर जब वाट है, इंटर्जेक्शन है, फिश्मयादी बोदो का व्योव है, क्योंकि इससे अचानक आशर का भावटपन हो रहा है वाट आ ब्यूटिफुल प्लेस, कितना सुन्दर जगह, कितना सुन्दर अस्थान, ऐसा लगता है कोई देखती है, उसको ऐसा लगता है, कि उसने इतना ब्यूटिफुल प्लेस, इतना अस्थान, इतना सुन्दर अस्थान कभी देखा ही न हो कुछ देखती को ऐसा लगता है, कि उसने अपने जिवार में इतना सुन्दर जगह कभी न देखा हो यहां पर आश्जन हो रहा है इसी मद जो वाट है ना इंटरजेक्शन है विश मयाद गोदक अव्यूद है अलास ही अलास ही ते법 इस ही यहां पर दुखतिपन हो रहा है अत्यघ्राइक दुख का भावत्पन हो रहा है अलास दे यहां पर जो आशै इन्टार्ज eerste आप зовे अश्विए और पर किजिए। इस वीडियो के जितना हो सगय सेर कीजिये तक यह भारत के बच्चे बच्चे के पास लोचे और बड़े फैवाने पर बच्चे इसके अलाव उठा सके और मैं उन बच्चों तक पहुं सकूँ चैनल के सब्सक्राइब कर लें तक आने वरे हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुं सके तुरूंत मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ अब तक के लिए धन्यवाद